हाय फ्रेंड्स, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हमारे एक सब्सक्राइबर है, उनके एक सवाल का जवाब मैं देने आया हूं। और यहां पर आप लोगों को बार बार रिक्वेस्ट है, आप अपना ओपिनियन ज़रूर कमेंट्स किया करो। आपके मन में कोई डाउट है तो उसको हम रिजोल्व करेंगे वीडियो के माध्यम से, और साथ ही हर कमेंट्स पढ़ा करो और कमेंट्स करा करो। यहाँ पर एक हमारे सब्सक्राइबर है, उनका नाम तो मैं भूल गया, लेकिन उन्होंने कमेंट्स किया था और उन्होंने लिखा था कि बर्निंग बर्निंग बर्निंग। 2021 से सुनते आ रहा हूँ कि कैलकुलेटिंग सप्लाई, मतलब जो बर्निंग सुनते आ रहा हूँ कि बर्निंग हो रही है, बर्निंग हो रही है, बर्निंग हो रही है, लेकिन कैलकुलेटिंग सप्लाई कम क्यों नहीं हो रही है? अगर आज की कंडीशन में देखें तो यहाँ पर कैलकुलेटिंग सप्लाई वही की वही है, कम क्यों नहीं हो रही है और प्राइस क्यों नहीं बढ़ रही है शिबा की? तो ये एक ऐसा सवाल है जो आपके मन में भी शायद चल रहा होगा, इसके ऊपर बात करेंगे और साथ ही बहुत सारी और भी नए अपडेट के ऊपर बात करेंगे Shiba Inu के। तो don't miss, पूरा वीडियो आप वॉच करना। देखिए, आज की कंडीशन में ये सवाल लाजमी है क्योंकि बर्निंग जिस तेज़ी से हो रही है, रेगुलर बेस पर अगर आप ट्विटर पर फॉलो कर रहे होंगे तो रेगुलर बेस पर बर्निंग की न्यूज आती है और ऐसा दिन नहीं होता है जिसमें बर्निंग नहीं होती है। हालांकि नवंबर दिसंबर में ज़रूर बर्निंग हफ्ते में कुछ दिन होती थी, लेकिन आज की कंडीशन में बर्निंग डेली बेस पर होने लग गई है और डेली बर्निंग की न्यूज आ जाती है। इन सब के बीच यार कैलकुलेटिंग सप्लाई वही की वही है, जस की जस, कुछ भी उसमें चेंजेस देखने को नहीं मिलता, ये कहना है इनका। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहले तो ये समझिए कि जो बर्निंग हो रही है वो हो कितनी रही है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बर्निंग के ऊपर नज़र रखोगे तो कुछ थाउजेंड, कुछ मिलियन और कुछ बिलियन, बस इतनी ही बर्निंग हो रही है। और यहाँ पर अगर कैलकुलेटिंग सप्लाई में आप देखोगे तो सप्लाई है 589 ट्रिलियन। अब आप समझ रहे हैं ट्रिलियन में बर्निंग यहाँ पर सप्लाई है और बर्निंग होती है थाउजेंड मिलियन में, ठीक है, बिलियन में कभी कभी होती है, वो हुई नहीं है अभी तक, मिलियन में हुई है। अब आप सोचिए कि ये तो उसके तरीके से है कि एक नदी है, एक तालाब है, उसमें से रोज़ाना एक दो बाल्टी पानी निकाला जाता है और हम कहते हैं कि यार ये खाली क्यों नहीं हो रहा है तालाब, तालाब तो उतना का उतना ही भरा है। भैया आप लोग समझदार हो कि यार एक तालाब, एक नदी में से एक दो बाल्टी पानी निकालना ऊँट के मुंह में जीरा देना के बराबर है। इससे क्या तालाब या नदी को फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं। और क्या आप जज या पैरामीटर से माप सकते हैं कि इसमें पानी कम हुआ है? बिल्कुल नहीं, पॉसिबल नहीं है, आंखों से तो नहीं देख सकते। लेकिन अगर आंकड़े में हम देखेंगे, जैसे पानी की जो घनत्व है, पानी की जो क्षमता है, उसको अगर नापेंगे तो मालूम पड़ेगा हाँ यार दो बाल्टी ये इतना पॉइंट में लीटर या इतना लीटर पानी निकाला गया। तो बस सप्लाई का खेल भी और बर्निंग का खेल भी कुछ इसी टाइप का है। अभी अगर आप देखेंगे तो अभी चल रही है मैनुअली बर्निंग।
मैनुअली बर्निंग यहाँ पर हो रही है। और मैनुअली बर्निंग आपको मैं सबसे पहले तो ये बताऊँ, एक बर्निंग की जो प्रोसेस है एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, एक लंबी प्रक्रिया है। यहाँ एक दिन में या एक कुछ घंटों में नहीं होती, एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है बर्निंग करने के लिए। क्योंकि मजाक नहीं है कि टोकन यहाँ पर जारी कर दिए और एकदम ख़त्म कर दो। भैया सबके पास ये टोकन है, ये सबके पास टोकन है और सबके टोकन को बर्न में या डेड वॉलेट में या डिस्ट्रॉय कर देना एक लंबी प्रक्रिया होती है। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एक वो है तो उसमें सब ख़त्म कर दो, एक हलवा नहीं है। तो एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है बर्निंग को पूरी करने के लिए और उसमें ऑटोमेटिक मोड पर टाइम लगता है। इसी के लिए आप देखोगे हज़ार थाउजेंड मिलियन में बर्निंग होती है और सप्लाई ट्रिलियन में है। तो इतनी ज़्यादा सप्लाई में इतनी कम बर्निंग होना कोई बड़ी भारी बात नहीं है। लाखों लाखों नहीं हज़ारों वर्ष लग जाएंगे सप्लाई को ख़त्म करने में, अगर 99% सप्लाई अगर बर्न करने की दिशा में इसी स्पीड से बढ़े तो। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल है तो क्या इसका सोल्यूशन इन्होंने निकाला है। हाल ही में एक ट्वीट आया था जिसमें बताया गया था एक नया मैकेनिज्म लॉन्च कर रहे हैं जो ऑटोमेटेड मोड पर बर्निंग को एग्जीक्यूट करेगा। यानी कि शिबेरियम के साथ यहाँ पर एक मॉडल ला रहे हैं शिबर्म, शिबर्म करके है, जो शिबा बर्निंग को ऑटोमेटिक मोड पर ले जाएगा और यहाँ से चीज़ें ऑटोमेटिक मोड पर होगी, जिसकी वीडियो मैंने कई वीडियो में बताया भी है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो कैलकुलेटिंग सप्लाई में जब ऑटोमेटिक मोड पर बर्निंग होगी तो भारी वृद्धि होगी, क्योंकि तब जाके आप देखोगे एक दिन में ही trillions billions Shiba token destroy या बर्निंग कर दिए जाएंगे, तो तब जाके कैलकुलेटिंग सप्लाई में भारी वृद्धि होगी। ठीक है, तब तक के लिए आपको वेट करना है। हालांकि लूसी ने बोल ही दिया है, जल्दी ही इसके ऊपर आर्टिकल भी आया था कि अनाउंसमेंट हो गया है, जल्द ही ये mechanism transformative burning mechanism launch किया जाएगा। ठीक है, इसमें फिर पूरी तरीके से ऑटोमेटेड मोड पर चीज़ें चलेगी। अब यहाँ पर एक सवाल और है कि यार इससे हम प्राइस पर इम्पैक्ट क्यों नहीं पड़ रहा है, फिर हम जानेंगे कि यार हमारे पोर्टफोलियो पर फ़र्क कैसे पड़ेगा। तो प्राइस पर इम्पैक्ट इसलिए नहीं पड़ रहा है क्योंकि बर्निंग इतनी तेज़ी से हो नहीं रही है और इतनी कम बर्निंग वही ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर है। तो इससे क्या है कि प्राइस पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, लेकिन जैसे जैसे बर्निंग होगी, जैसे जैसे कैलकुलेटिंग सप्लाई कम होती जाएगी, वैसे वैसे धीरे धीरे बर्निंग का असर प्राइस पर पड़ेगा और प्राइस फिर तेज़ी से हिट होने लगेगी। जितनी मात्रा में सप्लाई डिस्ट्रॉय होगी उतनी ही मात्रा में डिमांड बढ़ेगी और उतनी ही मात्रा में जो चार्ट है वो बढ़ेगा और प्राइस बढ़ेगी। तब जाके आप देखोगे कि जो जीरो है वो किल होती जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको पेशेंट रखना पड़ेगा, इसमें कई साल की लंबी प्रोसेस हो सकती है। ऑटोमेटेड मोड पर भी जाएगा तो ऐसा नहीं है कि रातम रात लाखों या करोड़ों शिबा टोकन डिस्ट्रॉय कर दिए जाएंगे, उसमें भी एक प्रक्रिया रहेगी।
उसमें भी बहुत एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा, क्योंकि सबके पास टोकन है, सब अपनी अपनी मर्जी से बर्निंग के लिए भेजेंगे और फिर एक पूरी प्रक्रिया चलती है उस चीज़ के लिए, तो उसमें भी समय लगेगा। लेकिन कुछ साल इसमें लग सकते हैं बर्निंग होने में। हालांकि एक न्यूज़ आपने देखी होगी, 99% शिबा टोकन को बर्निंग में कर दिया जाएगा, झोंक दिया जाएगा। ये न्यूज़ भी काफ़ी हद तक सही है और इस दिशा में शिबा टीम काम कर रही है और रेगुलर बेस पर ऑटोमेटेड मोड पर जो बर्निंग मैकेनिज्म लाया गया है वो इसीलिए लाया गया है ताकि ऑटोमेटेड मोड पर शिबा को बर्न कर दिया जाए। अब इन सब के बीच में एक बड़ा सवाल ये है कि यार इससे हमारे पोर्टफोलियो पर क्या असर पड़ेगा। तो आपको मैं बता दूं, सब पूरा खेल सप्लाई और डिमांड का है। जैसे जैसे सप्लाई का संकट पैदा होगा, क्योंकि बर्निंग में शिबा टोकन झोंक दिए जाएंगे, उससे डिमांड क्रिएट होगी, डिमांड क्रिएट होगी तो जीरो किल होगी, जीरो किल होने से प्राइस अपने आप बढ़ेगी। तो जो नए यूज़र है, जो पुराने यूज़र है, जो शिबा को अभी तक इन्वेस्ट नहीं किए हैं या किए हुए हैं, वो लोग भी यहाँ पर पैसा फंसाएंगे, वो भी बाइंग करेंगे और बाइंग करने से यहाँ पर और ज़्यादा संकट पैदा होगा सप्लाई में और डिमांड और बढ़ेगी, जिससे आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू बढ़ेगी और शिबा टोकन की जो प्राइस है वो बढ़ेगी और उससे फिर आपका पोर्टफोलियो में असर पड़ेगा और आप एक अच्छे प्रॉफिट में रहोगे। ठीक है, तो ये सिस्टम पूरा चलता है। और वैसे भी अभी बिटकॉइन की हाल्विंग आने वाली है, बुल रन भी आने वाला है 2024 में, तो ऐसे में बिटकॉइन एक लाख डॉलर को टच कर सकता है, ऐसे एक्सपर्ट लोग बोल रहे हैं आर्टिकलों में, मैं नहीं कह रहा हूँ। तो यहाँ पर चीज़ें सुधरने की संभावनाएं बन रही है, तो ऐसे में शिबा को पूरा पूरा बेनिफिट मिलेगा और ऐसे में अगर ऑटोमेटेड मोड पर बर्निंग होती है तो बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा कि आने वाले भविष्य में आपको बहुत सुनहरे जो ये नंबर है वो देखने को मिल जाए। खैर जो भी होगा आप लोगों के लिए अच्छी चीज़ें रहेगी, थोड़ा पेशेंस बनाए रखिए और ऐसे ही कमेंट्स करते रहिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो उनको मैं रिजॉल्व करने का प्रयास करूंगा और सब लोग अपने अपने ओपिनियन कमेंट्स में ज़रूर पूछा करें। और इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूं। रेगुलर बेस पर बर्निंग के ऊपर मैं न्यूज़ आपको बताता रहता हूं कि बर्निंग हो रही है, बर्निंग हो रही है। आपको बस ध्यान रखना है कि हाँ यार बर्निंग हो रही है और हम इस हिसाब से यहाँ पर चलाते रहे। आप चाहे तो ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं इनके अकाउंट को, तो आपको बर्निंग के ऊपर न्यूज़ हमेशा मिलती रहेगी। I hope video enjoy किया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नए यूज़र है तो, क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहती है। कोई नहीं बताता, मैं अकेला बताता हूँ इस टाइप के वीडियो, तो आप लोग हमेशा अप टू डेट रहोगे हर न्यूज़ से। रियल बता रहा हूँ, आप मेरे पुराने वीडियो उठा के देख लीजिए, आपको सब चीज़ें समझ में जाएगी। नमस्कार।